हेलो दोस्तों, welcome back to million dollar academy. और आज मैं हूं Kabir Bhupeshraj फिर से आपके साथ। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक काफ़ी यूनिक करियर ऑप्शन की, जो कि है career in MSW master in social work. MSW होता क्या है, इसमें कैसे काम किया जाता है, प्रोफेशनल लेवल पे आप सोशल वर्कर कैसे बन सकते हो, कितना कमाते हैं, क्या कॉलेजेस, एवरीथिंग एवरीथिंग आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन दोस्तों, अगर आप नए हो इस चैनल पे, अगर आप जानना चाहते हो आगे की बात, तो प्लीज़ आप एक लाइक वाला बटन दबा दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। दोस्तों, अभी हम लोग बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ की बात करने वाले हैं, वो है you know understanding the reality. आपको पता है मैं सिर्फ कोर्सेज नहीं बताता हूँ, मैं पहले उसके इनसाइट बताता हूँ, उसका थोड़ा सा हम लोग बैकग्राउंड जानने की कोशिश करते हैं और फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो इसी तरह से MSW एग्जैक्टली है क्या, उसको जानने से पहले समझ में हमको ये लेना होगा कि MSW की ज़रूरत क्या पड़ी। देखिए दोस्तों, तीन सौ, दो सौ, तीन सौ या ढाई सौ साल पहले जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन ने कई सारे डेवलपमेंट लाए, साइंटिफिक रिवॉल्यूशन लाया, अलग-अलग फैक्ट्रीज सेटअप होने लगी, लोगों का मास माइग्रेशन होने लगा, और ये सारी चीज़ें जो एक तरफ हमको बहुत ब्राइट पिक्चर दिखती है, इसकी एक डार्क साइड भी हुआ करती थी। इसकी एक डार्क साइड थी जिसने कि बहुत मास लेवल पे पॉवर्टी लाई, बहुत सारे लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट हुआ, उनके business out of the business हो गए, वो ट्रेडिशनल मीन्स ऑफ प्रोडक्शन जो थे वो सारे उनके हाथ से चले गए। और इसका नतीजा ये निकला कि बहुत सारे लोग गरीबी में धंसते चले जा रहे थे, महामारी में धंसते चले जा रहे थे, कोई ऑप्शन नहीं था, अंडर प्रिविलेज रह रहे थे, और एक सदियाँ बीत जाने के बाद भी उनके पास कोई तरीके नहीं थे जिससे वो अपनी सिचुएशन को इम्प्रूव कर पाए। और ऐसे में उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के जो कॉन्सिक्वेंसेस है, अच्छे तो थे ही लेकिन बुरे भी उतने ही थे, और वो आज तक हम झेल रहे हैं, आज भी उस वो हम देख पाते हैं। और इसका नतीजा ये होता है कि जब हम पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी में आज जी रहे हैं, पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी में लोगों को रियलाइज़ हुआ कि यार कुछ तो गलत है, हमने कुछ तो गलत किया है। जितने भी कैपिटलिस्ट हैं उनको भी रियलाइज़ हुआ कि हमारे स-, हमारा समाज के प्रति भी कुछ देना है, हमें हमारी सोसाइटी जो हमको इतना कुछ दे रही है हमें उनको वापस रिटर्न करना है। नेशन स्टेट जो होते हैं, कंट्रीज जो होती है, उनको ये रियलाइज़ हुआ, इंटरनेशनल कम्युनिटी को रियलाइज़ हुआ, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन को रियलाइज़ हुआ, और वो सब आगे आए आ, और उन्होंने हाथ बढ़ाया अलग-अलग जो सोसाइटल प्रॉब्लम्स है उनको सॉल्व करने के लिए। सबने मिलके इसमें उन्होंने बहुत सारा you know पैसा भी लगाया। आपने देखते होंगे बड़े-बड़े जो वर्ल्ड लेवल के ऑर्गेनाइजेशन है वो पैसा लगाते हैं, अलग-अलग एन जी ओज़ को फंडिंग करते हैं, ताकि सोसाइटी के बड़े जो प्रॉब्लम्स हैं जिसको डायरेक्ट या तो गवर्नमेंट नहीं सॉल्व कर पा रही है या तो कॉर्पोरेट सिस्टम नहीं सॉल्व कर पा रहा, उसको ये लोग सॉल्व करें। और उसके ही ज़रिए आप देखोगे कि प्रोफेशनल सोशल वर्कर का कॉन्सेप्ट आया।
तो पहले हमारे दिमाग में से जो आइडिया है कि सोशल वर्क का मतलब ये झोला लेके घूमने वाले लोग होते हैं, कुछ कमाते नहीं हैं, ये निकाल दीजिए। आज के ज़माने के सोशल वर्क ये प्रोफेशनल तरीका, एक प्रोफेशनल डिग्री बन गई है, right. So you get the professional degree to become a social worker. आप ऑफकोर्स अंदर आपके इंटेंशन सही होने चाहिए, इंटेंशन सही होना चाहिए। You are not going to become a social worker just because you know कि आपके इंटेंशन ऐसा कि क-, अगर नौकरी चाहिए तो यहाँ पे भी मिल जाएगी तो इसलिए सोशल वर्क बन, सोशल वर्कर बनते। That is not going to work. Remember, set your intentions right first, फिर बाकी की सारी चीज़ें अपने आप फिक्स होते रहेगी। तो आपका इंटेंशन अगर ऐसा है कि आपको लगता है कि आप किसी की मदद करना चाहते हो, आपको सोसाइटी की मदद करनी है, आपको बड़े प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, आप किसी की लाइफ में इम्पैक्ट लाना चाहते हो, किसी बड़ी परेशानी का सोल्यूशन निकालना चाहते हो, तो सोशल वर्क एक आपके लिए फील्ड हो सकता है दोस्तों। अब इसमें एग्जैक्टली क्या-क्या चीज़ें होती है, देखिए इसमें कम्युनिटी डेवलपमेंट किया जाता है। कम्युनिटी जो अंडर, अ, प्रिविलेज कम्युनिटी है या ऐसी कम्युनिटी जिसे आप देखते हो इंडिया में आदिवासी कम्युनिटी जो ऐसी, अ, जगह पे रह रहे हैं जिनको बहुत सारी चीज़ें अभी तक पता नहीं है क्या चल रही है, उनके पास बहुत सारे रिसोर्सेस अभी तक पहुँचे नहीं है, तो ऐसी कम्युनिटी का डेवलपमेंट करने के लिए आप काम कर सकते हो। आप मेंटल हेल्थ के रिलेटेड जो लोग होते हैं उनको हेल्प कर सकते हो अंडर, अ, आफ्टर msw ये जो होता है सोशल वर्क में क्या कैसे कैसे, अ, चीज़ों में आप हाथ लगाने वाले हो, हम उसकी बात कर रहे हैं। उसके साथ साथ ही आपने देखा होगा, अ, बहुत सारे अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रंस होते हैं, विडो वुमेन्स होती है, उसके बाद, अ, उनके राइट्स के लिए आप लड़ सकते हो, उनके लिए काम कर सकते हो। अ, जो, अ, इसके साथ ही आपको पता होगा कि, अ, ये, ये जो पॉवर्टी का इशू है उसको सॉल्व करने में आप मदद कर सकते हो, मेल न्यूट्रिशन का इशू है उसको सॉल्व करने में आप मदद कर सकते हो, हॉस्पिटल में आप काम कर सकते हो, प्रिजन्स में आप काम कर सकते हो इन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए। तो ये सारे अलग-अलग स-, चीज़ें हैं जिसमें आप काम कर सकते हो। रिहेबिलिटेशन सेंटर हो गए, अ, उसके बाद सोशियो इकोनॉमिकल, अ, जो प्रॉब्लम्स हैं, सोशियो इकोनॉमिकल अंडर प्रिविलेज जो सोसाइटीज़ है, सोसाइटी की कम्युनिटीज़ हैं, उनको आप हेल्प आउट कर सकते हो after doing this MSW। इसके साथ साथ अगर बड़ी लेवल पे आप काम करना चाहते हो तो रिसर्च और पॉलिसी फॉर्मुलेशन में भी आप हाथ लगा सकते हो। ये सारे अलग-अलग तरीके होते हैं जो काम आप msw करने के बाद कर सकते हो। एग्जैक्टली अब msw होता क्या है, तो msw एक ऐसी डिग्री है जो बहुत सारे इंटरडिसिप्लिनरी डिग्री है। इसका मतलब ये होता है कि बहुत सारे सब्जेक्ट्स इसमें आपको पढ़ाए जाते हैं। तो of course you will be learning about public policy, you will be learning about society at large, you will be learning about कि कैसे अलग-अलग प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है, सोसाइटी के प्रॉब्लम्स क्यों होते हैं, उसको कैसे सॉर्ट आउट करना चाहिए, उसको कैसे सॉल्व आउट करना चाहिए, अ, किन लोगों को अप्रोच करना है, वो are the stake holder here, ये सारा चीज़ आप यहाँ पे सीखते हो। दो साल का ये पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होता है। दो साल का पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री का मतलब ये कि आपका चाहे बैचलर हुआ हो, आप बैचलर किसी भी फील्ड कर से कर सकते हो, आप B com, B S C, B A, आपका इंजीनियरिंग हो सकता है, मेडिकल हो सकता है, कहीं से भी जाके आप MSW का पढ़ाई कर सकते हो। There is no bar at that. But हाँ, प्रेफरेंस जो है वो यूजुअली किनको दिया जाता है? प्रेफरेंस यूजुअली जिनका या तो B A, bachelor of social work हुआ है उनको दिया जाएगा, या तो बी ए इन, अ, साइकोलॉजी वालों को दिया जाएगा, या तो बी ए इन सोशोलॉजी वालों को दिया जाएगा। तो ये थोड़े कुछ ऑप्शंस है जहाँ पे प्रेफरेंस इन लोगों को दिया जाता है while taking admission, uh, for the master of social work. So but कोई बार नहीं है, आप फिर से जैसे मैंने बताया आप कहीं से भी कर सकते हो, आपको बस आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, उसके बाद you can join for the MSW। Let's talk about कि, um, इसका क्या, uh, और भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है। तो इसका मिनिमम परसेंटेज एक रिक्वायर्ड होता है। उसके साथ साथ आपको ये भी देखना है कि हर, uh, जो भी जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस इसको ऑफर करती है इस कोर्स को, तो वो एक और चीज़ करती है जो कि है कि आपकी इंट्रेंस टेस्ट लेती है, इंट्रेंस एग्जामिनेशन लेती है। तो वो इंट्रेंस एग्जामिनेशन आपको देनी होती है। वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन देने के बाद वहाँ पे आपका लिस्ट में नंबर आएगा and then you can go for this particular course. अब let's talk about कि कौन से कौन से कॉलेजेस ये, अ, चीज़ ऑफर कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट है वो तो दिल्ली यूनिवर्सिटी है ऑफकोर्स इसमें, लेकिन उसके साथ साथ Tata institute of social sciences भी काफ़ी उभर के आई है। अ, इसमें भी आप यहाँ ये कोर्स कर सकते हो। यहाँ का तो msw course ही काफ़ी पॉपुलर है, स्पेसिफिकली इसी के लिए है वो, तो दैट इज़ वन ऑप्शन। उसके बाद, अ, बहुत सारे और भी अन्नामलाई वगैरह यूनिवर्सिटीज़ है, आपके हर स्टेट में, अ, मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस में, सिटीज़ में ये कोर्स ऑफर किया जाता है, आप वहाँ से भी कर सकते हो और एंट्रेंस एग्जाम देनी होगी आपको उस पर्टिकुलर कॉलेज के, एंड दैट्स इट। अब, अ, लेट्स टॉक अबाउट कि इसका स्कोप क्या है, uh, ये करने के बाद आपको कहाँ कहाँ जॉब लग सकती है। तो देखो दोस्तों, तीन बे-, बेसिक एरियाज हैं जहाँ पे आपको जॉब लगेगी। पहला जो एरिया है आपका वो हो जाएगा कि गवर्नमेंट जितने भी ऑफिसेस हैं, राइट, तो गवर्नमेंट ऑफिसेस में आपको जॉब लगनी है इसकी। सेकंड जो एरिया है वो होगा आपका, अ, गवर्नमेंट ऑफिसेस में, मतलब आपको पहले बता देता हूँ कि एग्जैक्टली कहाँ, तो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस होती है, वहाँ पे आपको इसकी जॉब लग सकती है। सेकंड जो है वो होता है एन जी ओज़, एन जी ओज़ में काफ़ी इसकी जॉब आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और जो थर्ड एरिया है वो हो गया आपका कॉर्पोरेट सेक्टर। नाउ कॉर्पोरेट सेक्टर में कैसे मिलेगा, तो आप जानते हो कि अभी, अ, एवरी कॉर्पोरेट सेक्टर को ये, अ, मैंडेटरी है कि अगर वो एक सर्टन अमाउंट ऑफ इनकम अगर उनका रेवेन्यू प्रॉफिट जनरेट होता है तो उनको सी एस आर फंडिंग देनी होती है। तो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंडिंग होती है। तो कुछ कॉर्पोरेट जो बड़े कॉर्पोरेट हाउसेज है वो क्या करते हैं, फंडिंग ना देते हुए अपना खुद का एक एनजीओ टाइप फाउंडेशन बना लेते हैं और वहीं पे वो हायरिंग स्टार्ट करते हैं। So you can do that also. So ये तीन जगह हैं जहाँ पे इसकी मेजर ओपनिंग होती है। एन जी ओज वर्ल्ड ओवर में बड़ी बड़ी एन जी ओज हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में भी काफ़ी पॉसिबिलिटीज़ हैं यहाँ पे जिन्होंने MSW किया है। अब हम बात करेंगे कौन से कौन से एग्जैक्टली जॉब्स होते हैं और उनकी सैलरी कितनी होती है। तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरे स्क्रीन पे दोस्तों, ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि एग्जैक्टली कौन से कौन से जॉब्स इसमें अवेलेबल रहेंगे, कौन सी कौन सी, अ, अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल, अवेलेबल रहेंगी और उन सब के बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। तो let me show you the screen over here, just a second.
Okay, I hope you can see the screen over here. तो ये अलग-अलग टाइप के जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ होंगे आपके, राइट, और उसकी सैलरी कितनी होती है over the period of time वो हम देख रहे हैं, राइट। तो पहला तो common areas of work include कहाँ कहाँ पे आपको जॉब मिलेगी, जैसे मैंने बोला मेजर तीन एरियाज हैं जहाँ पे आपको मिलेगी। उसके साथ साथ क्लिनिक्स है, करेक्शन सेल्स है, काउंसलिंग सेंटर्स है, डिजास्टर मैनेजमेंट सेंटर्स है, एजुकेशन सेक्टर है, हेल्थ इंडस्ट्री एंड हॉस्पिटल है, ह्यूमन राइट एजेंसीज हो गई, उसके बाद मेंटल हॉस्पिटल्स हो गए, प्रिजन्स हो गए, मैनेजमेंट कंपनीज हो गई, ओल्ड एज होम्स हो गए, जेंडर इश्यूज के रिलेटेड जो सेक्टर्स काम करते हैं वहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अब नाउ लेट्स टॉक अबाउट कि कैसा इसका सैलरी रहेगा, कितना मिल सकता है आपको over the period of time, ठीक है। तो आप देख सकते हो जैसे social as a social work आप लगते हो तो आपको इतना सैलरी यहाँ से आपको मिल सकता है। Now the now the first of all ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये जो सैलरी है एनुअल uh, में है और ये वेरी करते रहेगा, ठीक है। तो मान लो अगर आप एक सोशल वर्कर हो, आप ज्वाइन कर रहे हो तो थ्री लाख, ये एवरेज सैलरी देखा गया है यहाँ पे लोगों का, तो three lakh eighty eight thousand के अराउंड आपको सैलरी मिलेगा, एनुअल पैकेज मिल सकता है आपको। अगर आप प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर के रूप में काम करते हो, ये सारे ऑप्शन जो है आपको, वो सारे ऑप्शन आपको इसके अंदर ही मिलते हैं। जैसे ही अगर आप आ, लगते हो जो जॉब पे, तो आपको अलग-अलग इस पोर्टफोलियो में आपको काम करना पड़ेगा। आ, तो प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर लगभग तीन लाख नब्बे हज़ार के आसपास उनको सैलरी, एनुअल सैलरी हो सकती है। प्रोफेसर पाँच लाख पचास हज़ार के आसपास भी जा सकते हैं। प्रोग्राम मैनेजर होते हैं वो चार लाख दस हज़ार के आसपास जाते हैं। ये एवरेज कॉस्ट निकाली गई है। उसके बाद जो कंसल्टेंट होते हैं अलग-अलग इश्यूज पे वो तीन लाख पचास हज़ार तक कमा सकते हैं। काउंसलर जो होते हैं वो चार लाख बीस हज़ार तक कमा सकते हैं। डॉक्यूमेंटेशन जो करने का काम करते हैं इसमें, इस फील्ड में, वो तीन लाख दस हज़ार तक का कमा सकते हैं। और कम्युनिटी हेल्थ में जो काम करते हैं वो दो लाख चालीस हज़ार तक का। फाइनली केस मैनेजर जो होते हैं वो पर्टिकुलर केस को हैंडल करते हैं, वो पाँच लाख तक की भी सैलरी इसमें कमा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये सब था msw के बारे में, मास्टर इन सोशल वर्क कैसे ये किया जाता है, इसमें क्या-क्या ऑप्शन रहते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग देख रहे थे। और अभी फाइनल बात ये इंपॉर्टेंट है कि आपको जानना कि msw फिर से वो जो झोला लेने वाले जो सोशल वर्कर होते हैं वैसा काम नहीं है ये, वो भी बुरा नहीं है, लेकिन क्या है लोगों ने मेंटालिटी बना दी। अगर सच में आप कम्युनिटी के लिए काम करना चाहते हो और अगर फ्री ऑफ कॉस्ट करना चाहते हो तो उससे अच्छा क्या हो सकता है, लेकिन लोगों ने इस तरह से परसेप्शन बना दिया तो वो तो झोला लेके घूमते घूमने वाले लोग होते हैं। That's very wrong attitude. I don't want you to have such kind of attitude over here. किसी के लिए कोई काम कर रहे हो तो यार वो बहुत बड़ी बात है, और वो भी बिना पैसे की चिंता काम करे तो वो भी काफ़ी बड़ी बात है। बट खैर अभी अगर आप यहाँ इस तरीके से आप प्रोफेशनल सोशल वर्कर बन सकते हो, राइट, uh, जो एक बड़ी प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से काम करे, ये चीज़ आप कर सकते हो। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सवाल है MSW के बारे में, मास्टर इन सोशल वर्क के बारे में, आप हमें पूछ सकते हो। अ, नीचे आपने लिंक में मेरा Instagram का लिंक भी मैंने दिया है, वहाँ पे भी सवाल पूछ सकते हो आप मुझे। इसके साथ साथ करियर के रिलेटेड अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो Career Discovery Handbook हमने दी है नीचे, you can, uh, you know check it out. Uh, कोई और भी सवाल है तो को-, कमेंट कर सकते हो आप हमें। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट में हमें बताइए अगला वीडियो आप किस तरह से देखना चाहोगे, किस, अ, टॉपिक पे देखना चाहोगे। और इसके साथ ही अगर नए हो हमारे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा जी-, दीजिए ताकि आपको हम जितने भी अलग-अलग वीडियोस बनाते हैं अलग-अलग टाइप के करियर ऑप्शंस के बारे में, अलग-अलग टाइप की चीज़ों के बारे में, वो आपको मिल, मिला करेंगे। तो thank you very much for, uh, watching this video and thanks, uh, for always loving, supporting and encouraging us.